अच्छा हनमान जी में बल कितना है दस हजार हातियों बड़ाबर बल एक दिगज बनता था दस हजार दिगज बड़ाबर बल जिसमें होता था वो एरावत बनता था दस हजार एरावत हातियों बराबर बल जिसमें होता था वो एक इंद्र बंगता था और दस हजार इंद्रों का बल हनमान जी की छोटी सी उंगरिया के उपर के भाग में है हनमान जी बोले तुमने अपने लर्का कौन भेजो तो सबसे पहले अक्षय कोमार हनमान जी बोले अक्षय का अर्थ क्या होता है रामर बोला जिसका कभी छैना हो हनमान जी बोले मतलब सीधा आता है नाम अक्षय जिसका कभी छैना हो हमने जोचा रामर है विद्वान तो नाम भी सोच समझ के रखाओगा कर छैना नहीं होगा तो हमने मसक्रा तलंग दवाग तीन साथ डिग्री वारा तपकाओ तो माओ लारका जी बोले पांच लोगों के नाम बताओ उपले सीथा के संताप ने आपके प्रताप ने रामड के पाप ने रामण के सापने वह हमाएं पाप तो एक अगे अग लगाई जैसे ही हमने एक घर में आग लगाई चास परकार पबन पबन यानी हवा, अंजनी पुत्र पबन सुत्र नामा, हनमान जी के पिता जी पबन है, पबन दे उन्चास्पकार के चले यो लंका जल गई बोले जे हमाय बाप है